तो दोस्तों, जो आपने थंबनेल में पढ़ा है, जो देखा है, वो बिल्कुल सही है कि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किस तरीके से क्रिप्टो मार्केट में सफल हो सकते हो। और आज की इस वीडियो में मैं आपको जो टिप्स देने वाला हूं, उन्हीं टिप्स को लोग प्रीमियम कंटेंट बताकर कुछ कोर्स बनाकर बेच रहे हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको उन सभी बातों की एक समरी देने वाला हूं बिल्कुल फ्री में। तो प्लीज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप करके ना देखें और इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें। तो जल्दी से वीडियो को विदाउट एडिटिंग के कंटिन्यू करते हैं।
ऑल राइट गाइस, तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आप सभी को ये चेतावनी है, शायद आज के वीडियो में भी ऐसा हो सकता है। मैं एक दो दिनों से देख रहा हूँ यार, मेरे हर एक वीडियो पर कुछ ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं। मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं, जब वो मेरे किसी भी वीडियो पर कमेंट करते हैं तो यार उनके कमेंट की रिप्लाई में ही मेरे नाम का ही कोई ऐसा फेक चैनल बनाकर कोई ऐसा फ्रॉड बैठा हुआ है जो कि कुछ अमाउंट मांग रहा है, बदले में ऐसा कह रहा है कि यार मैं मतलब Samjha Do Bhaiya, उनको जो भी कमेंट कर रहे हैं उनको अपनी कंसल्टेंसी सर्विस प्रोवाइड कराएगा कुछ छोटा सा अमाउंट लेके। मैंने उन सभी कमेंट्स को रिमूव कर दिया है और रिपोर्ट भी कर दिया है। तो आप सतर्क रहे, जब भी मैं किसी के कमेंट का रिप्लाई करता हूं, कमेंट पर रिप्लाई करता हूं, तो आप उस कमेंट पर क्लिक करके ये जरूर देखिएगा कि ये चैनल मेरा ही है, ये जेन्युइन चैनल है, ये सही चैनल है या कोई फेक चैनल है, ठीक है। तो ये जरूर चेक कर लेना। अब बढ़ते हैं आगे वीडियो में, और जो पहला गोल्डन रूल है, जो पहला गोल्डन स्टेटमेंट है, पहला गोल्डन पॉइंट है, वो ये है और इसी से जुड़ा हुआ है कि जैसा आप देख सकते हो कि यार मार्केट इस समय पूरी तरीके से डाउन हो चुका है, पूरी तरीके से हमें डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। कुछ एकाध ऐसे कोइन है जिसमें हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है, वो भी बहुत कम, बट पूरा मार्केट इस समय लाल हो चुका है, ठीक है। तो मेरे व्यूअर्स हैं वो मुझे पता है इस तरीके के कमेंट करते हैं मेरे प्रीवियस वीडियोस पर कि यार मार्केट क्रैश हो गया, मैं तो बर्बाद हो जाऊंगा, मेरा तो इतने का लॉस हो गया,
मार्केट क्रैश हो गया, मार्केट क्रैश हो गया।
जो भी हो, अपन तो रास्ते पे आ गए ना भाई।
तो यार इसी से जुड़ा हुआ ये एक गोल्डन स्टेटमेंट है, गोल्डन पॉइंट है कि always ready to take risk, always ready to fall. और यार इसी से जुड़ा हुआ स्कैम 1992 का एक बहुत अच्छा सीन मुझे याद आ रहा है जो कि ये है।
आज के पहले मार्केट को गिरते हुए देखा नहीं है क्या कभी? इतने दिनों बाद खुला है तो थोड़ा गिरेगा, धूल चाट के वापस खड़ा हो जाएगा। और भूल गए क्या, हमारी तो शुरुआत ही गिर के हुई थी, इसमें नया क्या हो रहा है?
अब दूसरे पॉइंट की तरफ अपन बढ़ते हैं। दूसरा जो गोल्डन रूल है, गोल्डन पॉइंट है, वो कुछ इस तरीके से, ये बहुत बेसिक सा गोल्डन रूल है, बट कई लोगों को शायद नहीं पता होगा और यही लोग गलती कर बैठते हैं। मैं यही कहूंगा दूसरे पॉइंट में कि कभी भी आपको क्रिप्टो मार्केट में, क्रिप्टो करेंसीज में अपनी सेविंग का 30% से ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, ना ही किसी से मांग के, उधार लेके, लोन लेके इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। कई बार क्या होता है, कई लोग आपको ऐसे भी मिलेंगे मार्केट में जो कि आपको ये सजेस्ट करेंगे कि भाई मार्केट अभी डाउन जा रहा है, मार्केट तो डिप में, ये मार्केट क्रैश हो गया है, तो अभी बहुत सही समय है, तेरे पास जो दस हजार रुपए हैं, तेरी जो सेविंग है उसका पूरा का पूरा यार भाग इसमें लगा दे, पूरी की पूरी इन्वेस्टमेंट इसमें कर दे। जब भी मार्केट पंप लेगा, जब भी मार्केट में ग्रोथ देखने को मिलेगी, तेरा ये जो दस हजार है, फॉर एन एग्जाम्पल जो तेरा ये दस हजार है वो यार पचास हजार रुपए बन जाएगा, एक लाख रुपए बन जाएगा। इस तरीके से गलत एडवाइस उन लोगों को देते हैं और वो भी यार लालच में आके क्या सोचते हैं कि यार सभी यार एडवाइजर यही कह रहे हैं, सभी वेबसाइट, सभी यार यूट्यूब पर वीडियो हमें यही बता रहे हैं कि यार बहुत सही समय क्रैश में हम डिप में अपना जो इन्वेस्टमेंट है वो कर ले, कॉइन्स को बाय कर ले। भाई हम ये तो कहते हैं कि यार डाउन जब वैल्यूज जाती है तो उस पॉइंट पे आके आप कॉइन्स या करेंसीज को परचेस कर सकते हैं, क्रैश पॉइंट पर आप जो करेंसीज है, कॉइन है, उनमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बट हम ये तो नहीं कहते ना कि पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट कर दे। तो आप यार ये गलती क्यों कर बैठते हो कि किसी के गलत एडवाइस में आके या अपना पूरा जो पैसा है वो इसमें लगा देते हैं और मांग मुंगा के, लोन लेके, उधार लेके, तो जिनका ऊपर का माला बिल्कुल ही खाली होता है ना, वही ऐसी गलती कर बैठते हैं। बट यार फिर भी मेरी आप सभी को यही एडवाइस है जो बिल्कुल ही बिगनर है कि यार कभी भी अपने मम्मी पापा के पैसे, कभी भी अपने रिश्तेदारों के या फिर दोस्त के, कजिन वगैरह के इसमें पैसे नहीं लगाना चाहिए। आपके पैसे तो डूबेंगे डूबेंगे, आपकी रिलेशनशिप में भी काफी ज्यादा फर्क इस पे आएगा, ठीक है। तो ये गलती आपको कभी भी नहीं करनी चाहिए। बहुत बेसिक सा रूल है, बट बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है। अब तीसरे पॉइंट की तरफ अपन बढ़ते हैं जो कि कुछ इस तरीके से है कि यार आपको कभी भी क्रिप्टो मार्केट में, क्रिप्टो करेंसीज में, ये जो आप अभी चार्ट देख रहे हैं, सॉरी ये जो क्रिप्टो एक्सचेंज है, ठीक है, एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है, इस पर जो आपको वैल्यू देखने को मिल रही है, फॉर एन एग्जांपल 24%, 24 our का ये ग्राफ है, इसमें बिटकॉइन में ही 1.08% की हमें डाउनफॉल देखने को मिल रही है। तो ये जो वैल्यूज होती है उनको देखकर आपको कभी भी इन्वेस्टमेंट इसमें नहीं करना चाहिए। कई लोग क्या करते हैं, सिर्फ जो एक्सचेंज प्लेटफॉर्म होते हैं उन पे क्या करते हैं, वैल्यूज को देखते हैं। फॉर एन एग्जांपल कि यार अभी डॉग कॉइन है या फिर ये वाला कॉइन है, इसकी मार्केट वैल्यू अभी ये है और ये अभी अप हो रहा है, डाउन हो रहा है, तो सिर्फ यही देखकर और उसका जो फ्यूचर है वो प्रिडिक्ट करते हैं। तो ये बिल्कुल गलत है। आप सभी को जैसे ये एक वेबसाइट है ट्रेडिंग व्यू, ठीक है, इसी तरीके से बहुत सारी ऐसी वेबसाइटें होंगी जो कि आप सभी को इस कॉइन की पूरी हिस्ट्री भी बताएगी, कॉइन की अभी क्या सिचुएशन है वो भी बताएगी, और इन फ्यूचर आपको किस तरीके से इसमें ग्रोथ देखने को मिलती है, ग्रोथ मिल सकती है या फिर ये डाउन जा सकता है, पूरी यार प्रैक्टिकली टेक्निकली इसमें आप सभी को बताया जाता है। तो इस तरीके से आप कॉइन्स का जो फ्यूचर है, कॉइन्स को प्रिडिक्ट करते हैं, उनकी प्राइस को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो ये एक सही तरीका होता है, ना कि यार सिर्फ जो क्रिप्टो एक्सचेंज प्लेटफॉर्म होते हैं उस पर जाकर इनकी जो वैल्यूज होती है या फिर इनकी जो ग्रोथ होती है उनको देखकर इसमें इन्वेस्टमेंट करें, तो ये गलत डिसीजन है। आप मल्टीपल सोर्स से पहले नॉलेज गेन करिए और फिर यार अपनी किसी भी करेंसीज को चुनिए और फिर उसमें इन्वेस्टमेंट करिए। तो तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है। अब जो चौथा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अब देखो यार ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने उनको खींच खुचा के बड़ा नहीं करा, टू द पॉइंट आपको बताया कि इसका मतलब क्या है। तो चौथे पॉइंट की तरफ अपन बढ़ते हैं जो कि कुछ इस तरीके से है कि यार always set your target, always set your stop loss. अब कई बार क्या करते हैं और ज्यादा से ज्यादा लोग यही कर रहे हैं कि स्टॉप लॉस लगा ही नहीं रहे हैं। मान लीजिए फॉर एन एग्जांपल अभी मार्केट डिप चल रहा है, जिस तरीके से आप स्क्रीन पर देख रहे हो, तो मैंने यार क्या करा कि बिटकॉइन पे एक लाख रुपए लगा दिए, फॉर एन एग्जाम्पल एक हजार रुपए ही लगा दिए और मैंने सौ रुपए इसमें इन्वेस्ट करे, सौ रुपए पे इसको बाय करा। अब मैंने अपनी जो क्या करा, स्टॉप लॉस ही नहीं डिसाइड करा। तो आपको हमेशा जब भी आप कॉइन्स को बाय करें डिप पॉइंट पर, तो हमेशा उसका जो सेल का टारगेट है और जो उसका सेल का स्टॉप लॉस है वो लगा के रखे। कहने का मेरा मतलब ये है कि आपको एक टारगेट डिसाइड करना चाहिए कि यार मैंने सौ रुपए में इसको परचेस करा था और अब मुझे इसको एक सौ बीस रुपए में या फिर एक सौ चालीस रुपए में जो भी आपका टारगेट है वहां जाकर इसको सेल करना है, जब भी मार्केट में ग्रोथ देखने को मिले। और अगर बाई चांस या फिर आपके दुर्भाग्य से अनफॉर्चुनेटली मार्केट अगर डाउन चला जाता है तो आपको यह ध्यान रखना है कि मेरा स्टॉप लॉस ये है कि मुझे अस्सी रुपए पे आकर इसको सेल करना है और कम से कम परसेंट में अपनी जो, जो अपनी लॉस है उसको रखना है। ठीक है, कई बार क्या होता है स्टॉप लॉस ना लगा पाने के कारण, इस पर ध्यान ना देने के कारण लोग पचास परसेंट तक अपना लॉस करा बैठते हैं। तो हमेशा स्टॉप लॉस का भी ध्यान रखा करें। फॉर एन एग्जांपल जैसे मैंने आपको बता दिया कि सौ रुपए का अस्सी रुपए स्टॉप लॉस लगा के रखे, तो चौथा पॉइंट भी हो गया। अब मैं देखो यार डिटेल्स आपको नहीं समझा रहा हूं, बिल्कुल ऊपर ऊपर का समझा रहा हूं, फिर भी आप समझ चुके होंगे। अब दोस्तों जो अगला गोल्डन पॉइंट है, जो अगला गोल्डन रूल है वो ये है, जैसा आप सभी को पता है कि यार जो ये क्रिप्टो मार्केट है, और ना सिर्फ क्रिप्टो मार्केट बल्कि जो स्टॉक मार्केट है, गोल्ड रेट्स वगैरह होती है, वो सभी यार इंटरनेशनल न्यूज पर काफी ज्यादा डिपेंड करती है। जितने भी ग्लोबली न्यूज वगैरह आती है, इन सभी का प्रभाव यार इन मार्केट्स पर जरूर देखने को मिलता है। फॉर एन एग्जाम्पल अगर हमारा जो क्रिप्टो मार्केट है उसको लेकर अगर कोई गुड न्यूज आ जाती है, ठीक है, पॉजिटिव न्यूज वगैरह आ जाती है, तो ये जो मार्केट है वो अचानक से ही पंप दिखा देता है। हर कॉइन में, हर कॉइन में हमें छोटी-छोटी या फिर बहुत बड़ी ग्रोथ देखने को मिलती है, बड़ा बड़ा से लेकर छोटा छोटा पंप देखने को मिलता है। सभी जो कैंडल्स है वो रेड हो जाते हैं। अगर यार इस मार्केट से जुड़ी हुई एक छोटी सी भी नेगेटिव न्यूज आ जाती है तो इसका असर भी हमारे मार्केट पर देखने को मिलता है। तो जो इससे जुड़ा हुआ जो नेक्स्ट पॉइंट है या फिर ये जो पॉइंट है वो कुछ इस तरीके से है कि always try to gain knowledge by authentic and right source. कई बार क्या होता है कि यार कई लोग जो हैं वो गलत सोर्स से नॉलेज ले लेते हैं, गलत सोर्स से न्यूज उठा लेते हैं और फिर सोचते हैं कि यार ये भाई ये जो वेबसाइट है वो इस तरीके से कह रही है तो यार मुझे इस कॉइन में पैसा लगा देना चाहिए। और फिर मान लीजिए क्या होता है कि भैया उस, उस वेबसाइट को या फिर उस सोर्स को छोड़कर बाकी और जितने भी वेबसाइट या और जितने भी न्यूज सोर्स है वो उस कॉइन के बारे में गलत कह रहे हैं, तो क्या होगा, अल्टीमेटली उसका पैसा डूब जाएगा। तो हमेशा ये कोशिश करें कि आप जहां से भी न्यूज ले रहे हैं, हमेशा जहां से भी अपडेट रह रहे हैं वो ऑथेंटिक सोर्स है और बहुत जेन्युइन सोर्स है और राइट सोर्स है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। मान लीजिए यार मेरा ही एक यूट्यूब वीडियो है, आप सिर्फ इसी यूट्यूब वीडियो को देखकर ये नहीं डिसाइड कर सकते कि यार इसमें मुझे पैसा लगाना है या नहीं लगाना है, इस कॉइन को में इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है। आप सभी जगह पर जाइए और उस कॉइन के बारे में अच्छे से रिसर्च करिए और फिर जो अपना इन्वेस्टमेंट है वो करिए। तो ये जो पॉइंट है काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब जो नेक्स्ट गोल्डन रूल है, गोल्डन पॉइंट है, वो कुछ इस तरीके से है। और यार ये बात तो आपको बहुत जगह देखने को मिली होगी, बहुत सारे लोग, बहुत सारे एडवाइजर ये बात कहते हैं कि never invest in one coin, never invest in one stock, never invest in one currency.
कई लोग क्या करते हैं यार, मार्केट की बातों में आकर या फिर सॉरी कुछ गलत दोस्तों की बातों में आकर, गलत एडवाइजरों की बातों में आकर पूरा का पूरा पैसा एक ही कॉइन में इन्वेस्ट कर देते हैं। जैसे मान लीजिए जो डॉग कॉइन है उसको लेकर बहुत सारी पॉजिटिव न्यूज निकल के सामने आई थी। अब कई लोगों ने क्या किया, जो उनका पूरा इन्वेस्टमेंट था वो सिर्फ उसी कॉइन में लगा दिया। वो क्या सोच रहे थे कि यार पूरा का पूरा मार्केट इस कॉइन को लेकर इतनी तारीफें कर रहा है कि ये इन फ्यूचर इतना ग्रोथ दिखाएगा। बट यार अल्टीमेटली क्या हुआ कि ये जो डॉग कॉइन था वो गिरा भी उठा भी, गिरा भी उठा भी, बट उतनी ज्यादा इन्वेस्टमेंट का जो रिटर्न है वो नहीं दे पाया। तो कई लोगों का लॉस हुआ, कई लोग पैनिक होकर अपनी सेल निकाल दिए, कॉइन को घाटे में ही बेच के चले गए। तो ये गलत है। कई बार क्या होता है कि यार कुछ लोग क्या करते हैं, सिर्फ दो ही कॉइन में इन्वेस्ट करते हैं। तो भैया कभी भी आप इन्वेस्टमेंट करो तो सिर्फ एक दो कॉइन में नहीं, कम से कम पांच से दस कॉइन में इन्वेस्ट करा करो। मान लीजिए एक लाख रुपए, तो एक लाख रुपए को एक कॉइन में ही मत लगाओ, एक लाख रुपए को दस हजार कर करके दस अलग अलग कॉइन में लगाओ। यही सही डिसीजन है और यही आपको सभी एडवाइजर एडवाइस करेंगे। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको कुछ गोल्डन पॉइंट्स बताए और बहुत बेसिक से हैं, बट यार इन्हीं पॉइंट्स को कुछ प्रीमियम कोर्स बताकर बेच रहे हैं। बहुत सिंपल से और बहुत बेसिक है और कुछ एडवांस भी है जो कि आपको पता होना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में मैंने पूरी कोशिश करी कि आपको इन पॉइंट्स के थ्रू आपको समझा सकूं कि आप क्रिप्टो मार्केट में किस तरीके से सेफली खेल सकते हैं, किस तरीके से अच्छा रिटर्न पा सकते हैं। तो वीडियो अगर आपके काम का लगा हो, वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा और चैनल पर आपको सब्सक्राइब करके ही रखना है क्योंकि ऐसे ही आपको वैल्यूएबल कंटेंट मिलते रहेंगे। और एक कमेंट तो बनता है, एक कमेंट आप जरूर करिए इस वीडियो को लेकर। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.